मुद्री प्रदेश की ग्रीमंत्री नरोत्त मिश्डा ने आज भूपाल में पत्रकार गार्ता की इस दोरान ग्रीमंत्री ने कॉंग्रेस पर जमकर तंज गसा और कहा पी तपाई और हमास तो बहाना है कॉंग्रेस का काम आतंकियों को बचाना है मिश्रा ने कहा कि तुष्टी करण का खेल यही कॉंग्रेस का सली चहरा है इस मामले में कॉंग्रेस नेता मलीका अरजुन खड़गे को भी स्पष्ट करना चाहिए ये चिंता और निंदा की बात है ग्रे मंत्री मिश्रा ने दिग्वजय सिंग पर निसाना साथ्तिवे कहा कि ऐसे लोग पंटा धार करके ही मानेंगे कमलनाथ जी क्यों खामोस है ये तो बड़े भाई और छोटे भाई है वो इसपष्ट करे कि वो बयान से तालूक रखते हैं या नहीं कॉंग्रेस को दिग्वजय के बयानों का निंदा प्रस्ताव रखना चाहिए मिश्रा ने कहा आचार प्रमोद किश्णन के एक रीट्वीट किया कि ये आतंकियों के बाप है ये सब पर सवाल उठाते हैं ये किसी और धर्म पर सवाल नहीं उठाते ये गाय पर सवाल उठाते हैं बकरी पर नहीं भोपाल जेल से सब सिमी के लोग भागे तो ये सवाल उठाते हैं कुछ दिन पहले बोले कि नूह जैसा दंगा MP में होगा मुस्लिमों को टर दिखाओ और जमा करो हिंदूओं को आतंकवाद के नाम पर डराओ सिमी की बजरंग दल से तुलना करते हैं हुटी सिमी सब दिगविजा सिंग के कार्वकाल में निट्वर्क मजबूत कर रहे थे ग्रेमंद्री ने कहा जिर्निया के जंगल में कुल में हतियाग भरे पड़े थे तो मैं आप अनमती दें तो मैं मूल विशे पर आता हूँ और मूल विशे है मेरा पी एफ आई दिगविजा सिंग हमास हमास के खास क्यों देंगे देश का साथ पी एफ आई और हमास तो बहाना है कांग्रेस का काम आतंकियों को बचाना है तुष्टी करन से प्रेम यही एक कांग्रेस का असली गेम आई तक ये बात समझ में नहीं आ पाई कि जब दिगविजा सिंग के अपनों पर चोट होती है तो दर्थ से तिल मिला जाते हूँ हमास ने जब इसराइल पर आक्रमन किया तो इनका किसी का भी एक भी शब्द नहीं निकला और इजराइल ने किया तो फिर देखिए कहां कहां से भूम भूम के गली से कोई फिलस्तिनी की गली को पकड़ा किसी ने कोई को कबड़ा कोई पी फाई पे आ गया कि 97 परसेंट केस जूटे हैं जो मामला सब जूडिस हो नियायले में विचारा दीन हो उसको दिखवजै सिंग कैसे क्लीन चिट दे सकते हैं इस पश्ट करना चाहिए इस पश्ट काइदे से कांग्रेस के निता कमलकार जुन खडगे जी को भी करना चाहिए कि आप इनके दिग्विजे सींग के बयान से सहमत है या आपकी पार्टी सहमत है राहुल गांदी जी को करना चीए और प्रियंका जी तो कल यहीं आके जुट बोल रही थी उन्ने उस पे मौन साथ के रखा यह चिंता की भी बात है और यह निंदा की भी बात है जिस तरह से महब्बत की उनकी दुकान के यह मैनेजर है ना दिग्विजे सिंग जैसे लोग बंटा धार करके ही मानेंगे यह और कुछ करके मानेंगे नहीं कमला जी क्यों खामोसे मैं अभी तक नहीं समझ पाया कमला जी को यह तो बड़े भाई छोटे भाई है कमला जी को इस पश्ट करना चाहिए कि वो दिग्विजे सिंग के इस बयान से इस तफाक रखते है के नहीं रखते है और ऐसी मौल चले की नहीं जनता सब देख रही है अगर देश की एकता और खंडता पर कांग्रेश को विश्वास है तो कांग्रेश को दिग्विजे के बयानों का निंदा प्रस्ताव रखना चाहिए यह दिग्विजे सिंगी ऐसा नहीं है कि अभी पहली बार बोले हो इनका सुभाव बन गया है आज एक कांग्रेश के नेता का रीट्वीट है या ट्वीट वो मैंने पढ़ा आचारे प्रमोत किष्णन का उनने तो काया कि यह आतंक बाद यह आतंक बादियों के बाप है ऐसा अभी अभी रस्ते में पढ़ता में आ रहा था जब भी सनातन पर आक्रमन की बात आएगी संस्कृति पर आक्रमन की बात आएगी फ्रंट लाइन में खड़े दिगवजय सिंग आएंगे, भगवा को आतंकबाद से जोड़ने वाला कोई हो, बिसे हो, राममंद की तारीक पर सवाल उठाने वाले दिगवजय सिंग हो, महाकाल पर लोक पर सवाल उठाने वाले दिगवजय सिंग हो, आपने कभी इनको किसी द दूसरे धरम पर सवाल उठाते देखा है क्या पुस्तक डूड़ आएंगे फिर गाय हमारी माता कैसे है वो गोवर में बैठती है और कल गव यात्रा के समापन पर पहुंच गए आपने इने कभी बकरी पर सवाल उठाते देखा है कि बकरी अपनी लेली पर कैसे बैठ जाती ह देखा ही नहीं होगा आपने मैं आपका ध्यान उस तरह पाकिसित कर रहा हूँ कि कोई व्यक्ति किस तरह से और कोई संगठन कोई पार्टी जो घमंडिया गठबंदन है वो यह सब के सब किस तरह से ऐसे भी सोको उठाते हैं जाकर नाइक को सांती दूद कहते हैं देखो जैसे सबने सुना होगा आपने किस तरह से वो उसामा को उसामा जी बोलते हैं जाकर नाइक को सांती दूद बोलते हैं बटाला हाउस की पीरा जलकती है मैडम को ले जाकर आंसु बब आते हैं आतंकियों की मौत की बात करना हुजे मैं बोपाल जेल से जब सिमी के लोग भगे तो सबसे पहले घुमाकर सबाल उठाने वाले और कोई नहीं थे वो आधरनी दिखवजय सिंगी थे और इसलिए आपने देखा भी होगा जब पाकिस्तान जिन्दाबाद के जेन में नारे लगे तो स्रीमान दिखवजय सिंगी को वो काजी साब जिन्दाबाद सुनाई देने लगा